हेलो फ्रेंट्स वेल्टम वेक टू मैं यूटूब चैनल वैशनभी प्री एजूकेशन क्लासे जल्दी से क्लास में आईए प्रभणी क्लास को हम स्टार्ट करते हैं एक बार पटा-पट से जोरदार तरीके से क्लास को शेर भी कर दीजे ताकि सभी लोग क्लास से जुड़ स पढ़ाया हुए है जैसे में फुसेंद पढ़ाया हुए है और नंदिलाल बोस हैं अमनीनाट टैगोर मतलब काफी सारे कलाकार हमने जो ट्रिक के माध्य हम से पढ़ाया हुए है उनको देखते हुए आप लगों की बहुत ज्यादा डिमांड आ रही थी कि मैं अम्रिता शे चाहिए क्लास में फिर अपनी क्लास को हम स्टार्ट करते हैं अग और जल्दी से शेर बी कर दीजें तांकि सभी लोग चुड़ सके ठीक है चले लेखें जो ट्रिक होगी हमारी वो एकदम धमाकेदार होती है अप सभी जानते है और आग की जो ट्रिक है को कैसी है वो समझ लीजे पहले, यहां पर हम किसको देख रहे हैं, अमरिता शेरगिल को देख रहे हैं, तो हमारी जो ट्रिक स्टार्ट होगी, वो अमरिता शेरगिल से ही स्टार्ट होगी, मतलब अमरिता शेरगिल नाम की एक लड़की है, यह केबल ट्रिक है, ऐसा हकीकत में कुछ भी नहीं है केवल हम ट्रिक बता रहे हैं अब समझेगा क्या ट्रिक है अमरिता शेगिल एक लड़की का नाम है और इसकी शादी होनी है तो जो घर का माहौल होता है शादी के टाइम पर इसी अमरिता के घर में जो शादी हो रही है अमरिता की उसकी घर का जो माहौल है जो परिशली करना है भी को परी इटान, इसल के अपने नहीं दाना है कि डातो दिड़की ल्ड़किक कारिक और्शा बेना थाय भयां ऎयुके आपको याद रखना है और फर्टी अच अपने विवन को दिखना भी लाखा है व इसको बोलेंगे अमृता शेरगिल को ठीक है तो क्या है इन्होंने क्या बनाया है हंगेरियन जिप्सी गल इस तरह से आपका पहला निकल की आ जाता है ठीक है तो हमारी ट्रिक कहां से स्टार्ट हुई की अमृता शेरगिल एक लड़की है गाउं की रहने वाली है लेकिन उसक जो शौक है वो हर तरीके की गाड़ी चलाती है मतलब जिप्सी टाइप की गाड़ी चलाती है ठीक है और कहां की है तो गाउं की है तो गाउं से याल रखना है ग्रामीड द्रश क्या याल रखना है ग्रामीड द्रश और कभी-कभी इंग्लिस में भी इसमें पूंच लिया ठीक है ऐसे ही आपका ग्रामिर द्रश हिंदी तो आप चांतेगी है ठीक है तो हमने देखा अम्रता नाम की लड़की है वो जिप्सी गाडी चलाती है तो हंगेरीन जिप्सी गर्ड हो गई और गाओं की रहने वाली है ग्रामीर द्रश है या फिर रूरल सीन हो जाएगा समझ में आगया यहां तक आगे चलते हैं अब जब शादी वाला माहौल है तो वहाँ पर गाउं का एरिया है तो गाउं में क्या होता है चारपाई बगेर फैली होती है रखी होती है तो उसी में सब लोग बैठे हुए होते है तो वहाँ पर भी हमें देखने को मिलता है कि चारपाई पर मैलाएं बैठी हुई है शादी का माहौल है अमेजन करिए इस शीज को बिल्कुल से अपने दिमाग में क्रियेट करिए अर्टिक को बिल्क बाता रहे हैं अपने दिमाग में एकड़म करीए तो यही आपके वहां पर चारपाई पर महिलाएं बैठी हुई है और क्या हो रहा है गरीब मजदूर काम कर रहे हैं कोई कुछ कर रहा है कोई कुछ कर रहा है ठीक है तो गरीब मजदूर या रखना है और जो ब्रह्मचारी लोग है वो गडेश जी का पूजन पाथन कर रहे हैं ठीक है तो कौन ब्रह्मचारी क्या कर रहे हैं गडेश जी की फ ब्रम्म्मचारी ब्रम्म्मचारी है इस हमें देने देशने कर लोग धर इता है। यह लिए वहाँ पूछा जाता है है थी पल बेचने वाले या फिर मोड़ को याद रखना है धिने है क्या है और काम पर लगेव कुई कुछ काम करना है। ऐसे ही जो ब्रह्मचारि लोग थो गणेस्जी की पूजा कर रहे साइड़ में बेखें। और जो प्ल बीचने वाला है और फल बेच रहा है यहां तक केरे हो आगे चलते हैं अब देखो, अब देखो क्या होता है कि जब ग्रामीर में, गाउं में मतलब शादी वगरा होती है, गाउं में हो या कहीं भी हो, ये चीज सब क्या होती है, ठीक है, तो क्या होता है, कि बाहर से, बाहर से बुलाये जाता है, और तों को बुलाये जाता है, गाने आने के लिए लें तेन यूगतिया आई है इसका इंगलिस भी आनस्लेशन पूचा जातभा याद रखना। और तीन वोमन आई हुई तर किसली बुलाई गई है गायन बादन के लिए है ये सिक गायन के लिए बुलाई गई है तो सिख गायक भी आपको यार रखना है, ठीक है, अभी हम ट्रिक को फिर से रिपीट करेंगे, अभी केवल सुनते चाहिए, ठीक है, आज आगे, अब देखें, ये गायन बादन हो रहा है, जब ये लोग गाना बजाना कर रहे हैं, तो बढ़िये से हल्दी की रस्म हो रही है हल्दी पीसी जा रही है, हल्दी पीसी जा रही है, और गाना भी गब रहे हैं, होता है, ये चीजे बहुत अच्छी लगती है, जब ऐसा होता है न घर पे, बहुत अच्छा लगता है, ठीक है, किसली बुलाए गया है इनको, इनको हमने सिख गायन के लिए बुलाए गया है अब यहां पर गायन बादन हो रहा है, साथ में, साथ में क्या हो रहा है, हल्दी पीस ही जा रही है, देखे इसका हिंदी में भी पूछा जाता है, इसका इंगलिस में भी, तो हमें दोनों ही लिखती हैं, तो क्या है, हल्दी पीस दी और और हल्दी ग्राइटर, ऐसे भी पू तुम्हारे हल्दी लगा दें अब हल्दी पिश चुकी है अब हल्दी उठाकर उसकी लगाई जाती है गालों में ठीक है और जो लड़की है वो एकदम से जब हल्दी लग जाती है बढ़ियां एकदम सुंदर सी लगने लगती है मतलब यंग लगने लगती है एकदम बहुत लगने लगती है, तो यंग गड़्ल याद रखना है, फिलने, जेड़, आध रहे है, बाल वधु यह बहुत इंपॉर्टेंट है, बाल वधु के बारे में, की कि बाल वधु किस ने बनाया है? तो यह याद रखना है अम्रता शेल गिल्य बनाया है ये भी आपको याद रखना है ठीके अभी व blasting बाल बधु ही है क्योजन्ग उप्धर रहे है अच्छी लग रहे है तो वह अच्छी लग रही है तो उपचों की तरीके ही लिख रहे है प्यारी से दिख रही है, क्या ऐसे याद कर लिजय ट्रिक से, यंग गड़ बार बदू याद लगना है, फिल क्या है, अभी तेखो, जब हल्दी नहीं लगी होती है, तब तक उसका जो बॉड़ी रहती है, वो एकदम नीली टाइप की रहती है, लेकिन आप लोग भी देखे हल्दी लग जाती है, तो वो एकदम कैसी लगने लगती है, यंग गड़ लगने लगती है, बाल बदू लगने लगती है, ठीक है, आगे बढ़ते है, अब जेखे ये जो पूरा सीन हो रहा है, हमने पहले ही आपको बताया, ग्रामीर द्रश्च को ही हम इंगलिस में क्या ब वाँ पल बेचने वाला वढ़ना हो रहा है, जिर तो आए बोलते हैं, एक और बेचने वाला वाला ये बहने लगती है, भी खोरे है, इस अब देख देख रही हैं है गर कोई पर ये क्झारी काम HOLावत कि पाता है जादी के अँरा होती है, आज को हाथ ज़नी चारफ शाल न पर महिलाए बैठी हुई है और शादी किसकी हो रही है अमरता शेरगिल की हो रही है और यह है कॉल हंगिरियन जिक्सी गर्ड ठीक है यहां तक समझ में आगे सभी को चले आगे चले अब देखिए यहां पर हल्दी लग रही है और वही साइड में एक तरफ हाथियों को नहला हो रहा है और कितने हाथि ले जाने की प्लानिक है दो हाथियों को ले जाने की एक में दुल्ह बैठेगा एक में दुल्हन बैठेगी इस तरह से आपकी तैयारिया चल रही है तो टू एलिफेंट याद रखना है और साथ में हाथि का इसनान भी याद रखना है किलियर भू आज हमारे घर में साधी है इसलिए आज तो नहीं दे पाएंगे आज बहुत भरभर वाला काम है इसलिए पर्सु आना तो कौन आता है पहले भिखमंगे आते हैं तो आप क्या बोलते हैं पर्सु आना आज शादी है कल विदाई है पर्सु आना तो बहुत साला समाल दिया चा किसलिए क्या बोलता है उसको ब्यूटी पालर के लिए मार्केट में ब्यूटी पालर है इसलिए वो जा रही है मार्केट तो अब कौन सा सीन आपको देखने को मिलता है Hungarian market scene, कौन जा रही है, Hungarian भी बोलते है ना, उसको, Hungarian gypsy कर, ठीक है, तो, Hungarian market scene भी आपको याद रखना है, अब market जा रही है, अब market में क्या हो रहा है, समझी का market में चली जाती है, तो अब यहां पर उसका, यूटी पालर में, स्रिंगार होता है, ठीक है, तो आपको, यहां से दो याद रखनी है, पहला वधू का स्रिंगार, या फिर दुलहन का प्रशाधन, हिंदी में बोल दे, तो दुलहन का प्रशाधन, और इंगलिस में, मतलब नॉर्मली दे दे, तो वधू का स्रिंगार हो जाएगा, बहर पूछा जाता है, यह आपको याद रखना है, ठीक है, अब इसको तयार किया जा रहा है, वधू का स्रिंगार हो रहा है, अब जो स्रिंगार हो जाता है, तो क्या कहते हैं सभी लोग, जितने भी गाउवासी होते हैं, कि अब तक तो लड़की तयार हो गई होगी, अब तक तो अम्रता शेरिगल जो है, वो तयार हो चुकी होगी, अब एक काम करते हैं सभी लोग चलते हैं तो आप पूरा गाओं भी वहाँ पर आ जाता है ठीक है बाजार जाते हुए दक्षर भारती ग्रामीर जो ये भारत के जो मतलब ये ग्रामीर लोग है आप क्या करते हैं वो भी बाजार चले जाते हैं लड़की को वहाँ से लेकर जब भी काने नहीं हो रहे हैं कैसे हो रहे हैं समझेगा कहानी कहती हुई औरते आ रही है मतलब लड़की को लेकर चल दिये हैं अब क्या हो रहा है कहानी कहती हुई औरते हो रही है ठीक है समझेगा कहानी कहती हुई और बच्चों को जो कि बच्चों प्रश्च था आपके दिमाग में सेट होगा की कैसे कैसे पूरा शीन चल रहा है ठीक है समझ में आया देखे हमारी जो ट्रेक होती है थोड़ा सा टेड़ी मकोली और बहुत इंट्रस्टिंग होती है ताकि आपके दिमाख में सैट हो जाए चलिए एक बर रिपीट करते हैं ठीक है एक बर पटाफट से देख लेते हैं चलिए तो हमने क्या बताया अमृता श जो लास्ट क्लास होई थी उसमें बहुत जादा हलकापन होगया इस वजह से आपको दिख नहीं रहा था किलियर लेकिन आपको आज बिलकुल किलियर देख रहा होगा और आगे भी बिलकुल किलियर ही देखेगा ठीक है चलिए आगे चलते हैं देखे हमने क्या बताया थेर्की भी गत्रिक पिए में वृटर कर रहे हैं, तो द्यान से सुने लीजेगा अमरिता शेरगिर के लिए करें, प्रिक भी बात करें, इस घ्राथ की में अमरिता नाग से लड़की जो घिपसी चलाती है तो हंगेरियन जिपसी गर्ण हो जाएगा और ये गाउं की रहने वाली है ग्रामेर द्रश्च होगा और इसकी शादी हो रही है तो इसके घर का जो माहौन हो रहा है वो क्या है वो इनके चित्रों की ट्रिक है समझेगा ग्रामेर द्रश्च मतलब गाउं की लड़की है और ज पूजन पाथन कर रहे हैं तो फल बेशने华 आ रहे हैं कि लोगवस्ति लोग आ दोऄों और दूर से परवती इस्त्रियों को बुलाया जा रहा है और अशमी सिन युगतियों को बुलाया re ताकि सिख गायन बादन के लिए इन लोगों को बुलाया जारा है और फिर क्या होता है हल्दी पीस्ती और वहीं साइड में हल्दी पीस रही है और इसी को हम हल्दी ग्राइंडर बोलते हैं इंग्लिस में ठीक है और फिर क्या है अब जब लड़की जो होती है वो आती है तो तो इसका color neela-neela से होता है लेकिन जब इसको हलदी लगा दी जाती है तो क्या हो जाता है वो इक्दम तब यंग टाइप की लगने लगती है सुंदर लगने लगती है बाल बजु वह आपको यहां से याद रखना है ठीक है, हांती का इसना उर यह नियदोन करे हो यह ने, साइड में हाफियों को नहलाये जा रहे है दो हाति को ताकिक एक में दूल्हाबैट सके एक में दुखन बैट सके ठीक है yeah हो गया वही पर साइड में भिखमंगो की की भिखमंगे आ रहे है उन से कहा जा रहा रह आज हमारे घर में शादी है, आज कल बिदाई होगी, कल भी हम लोग बिजी रहेंगे, परसो आना तो आपको कुप सारा खाने के लिए इंतिजाम कर दिया जाएगा, ठीक है, तभेख मंगी हो गया, तो परसों हो गया, तो परसों से यादतना है, ठीक है, हंगेरियन मार्केट मार्केट में ही ब्यूटि प्र करना जाती है, बध। मतलब बधू का स्रिंगार किया जाता है, है और बाजार जाते हमें अब जब बाजार खाना ही तो गाहन वाले प् defenders कुछ रामीर को जाते हैं, ठीक है? और जब यहां से सब्लाइका कि लड़की को लेकर फिर बैठते हैं ऊट में किस है? उट में बैठते है ऊट में सभी लोग बैठकर यहUP काफी सारी हुड़ होते हैं अब जब भारात वाले स्थ्थर पर निकलते हैं तो कई हाना आती होई वह ओरते दिखाई देती हैं तो छोटी सी ट्रिक है थोड़ा सा बताने में जरूर टाइम लग रहा है क्योंकि आपको थोड़ा सा समझ में आना चाहिए इस वज़े से हम आराम राम से बोले हैं बाकी आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा और ट्रिक कैसी लगी है आपको यह आपको कमेंट बॉक बोक्स पे हमें बताना है ठीक है तो मेरे बहुत अच्छी क्लास लगी होगी और आज तो हमने अम्रता शेयरगिल को पढ़ाया है आप लोग सज़ेस्ट करिएगा अब नेक्स्ट कलाकार कौन सा आना जहें ठीक है क्योंकि अम्रता शेयरगिल आप लोगोंने बोला था कि मै हम बहुत मैंने लगती है पहले तो लिखना पड़ता है और फिर समझ रहा है आप लोग ठीक है चलीच स्क्रिंसौट लेना होगा है ना बेजी ची स्क्रिंसौट एक काम करते हैं एक बार हम चित्रों को थोड़ा से बीट करवा देते हैं के बने चित्रों हो पन्रता जितने भी चित्र हैं उनको हम लोग यहां पर देखने वाले हैं कौन-कौन से ग्रामने ट्रश, चार पाई पर महिलाय, गरीब मजदू, गड़ेस पूजन, ब्रह्मचारी, फल बेजने वाले या केले बेचने वाले, परवती इस्त्रियां, तीन यूगतियां, परवती पुर सब्सों, हंगेरियन मार्केट सीन, और है वदू का स्रिंगार, हंगेरियन जिप्सी गर्ड, बाजार चाते हुए दक्षर भागती ग्रामी, कहानी कहती हुए और टे, और है पर्चों को गोद में लिए साधारन और अउठ, ये सब चत्र किसके हैं, अमरता शेर किरके हैं, इसको हमें सॉट्स में लगाना होगा ना, इसलिए हमने थोड़ा सा इसको पास्ट भी में कर दिया है, अब इसके सॉट्स लीजे फटा फट से, फिर आफ करते हैं, चलिए, आफ करते हैं,